Preliminary, preliminary investigation. देखो प्रिलिमिनरी का मतलब होता है, अगर हिंदी में हम इसको कहें तो इसको हम कहेंगे प्रारंभिक। क्या बोलेंगे? प्रारंभिक, शुरुआती, या हम ये भी कह सकते हैं इनिशिएट, इनिशिएट शुरू करना, इनिशिएट। तो जब भी हम कोई भी न्यू सॉफ्टवेयर बनाते हैं, कोई नया सॉफ्टवेयर, नया सॉफ्टवेयर बनाएगा कौन? New software develop by software company, software company बनाएगी। तो सॉफ्टवेयर कंपनी क्या करेगी? एक Preliminary Investigation करेगी। इन्वेस्टिगेशन मतलब क्या होता है? जांच, जांच पड़ताल करना। तो होता क्या है कि जो नया सॉफ्टवेयर होगा, द न्यू सॉफ्टवेयर, ये किसके लिए होगा? न्यू सॉफ्टवेयर ये क्लाइंट के लिए होगा, फॉर क्लाइंट। तो ये जो डेवलपर है, यानी कि जो कंपनी है, वो क्लाइंट से क्या करेगी? Preliminary Investigation करेगी और कि इससे पूछेगी, जैसे व्हाट डू यू वांट, आप क्या चाहते हैं, व्हाट इज योर पर्पस, आपका पर्पस क्या है, आप क्या चाहते हैं, ठीक है। और आपका क्लाइंट से पूछेगा, जो डेवलपर है वो पूछेगा मोड ऑफ वर्क क्या है। भाई इसको ऐसे समझ लीजिए जैसे आपसे, आप मान लीजिए घर बनवाना चाह रहे हैं या कोई भी आपका प्लॉट है, आपके प्लॉट पे आप कोई चीज कंस्ट्रक्शन कराना चाह रहे हैं। अब कंस्ट्रक्शन जो कंपनी है वो आपसे पहले Preliminary Investigation करेगी, बनाना नहीं शुरू कर देगी, पूछेगी आपको इस प्लॉट पे क्या बनवाना है, कितना बड़ा बनवाना है, किस पर्पस के लिए यूज करना है, क्या यहाँ पे शॉप आपको खोलना है या आपको शॉपिंग मॉल खोलना है या आपको बड़ा सा महल बनवाना है या छोटे-छोटे घर बनवाने हैं या अपार्टमेंट बनवाना है। बिल्डर ये पूछेगा ना, इसी को हम Preliminary Investigation कहते हैं। अब ये बताओ हमें Preliminary Investigation समझ में आ गई या नहीं, ये हमें बताइए पहले, समझ में आया Preliminary Investigation? प्रिलिमिनरी का मतलब होता है प्राइमरी, शुरुआती, गुड, क्लियर है, सही है। आप चैट में टाइप करके लिख सकते हैं, अगर आपको समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है तो आप चैट में लिख दीजिए यस सर, समझ में आ गया, खाली यस सर लिख दीजिए, ठीक है। रियलमी सी टू आप भी लिख दीजिए sir, very good. Realme C two, आप अपना नाम टाइप करिए तो हमें समझ में आएगा कि आप हैं कौन। Your name, what is your name? अच्छा शिवम, ठीक है शिवम, ठीक, कनेक्ट हो गए आप, गुड, ओके। तो ये चीज समझ में आ गया। अब हम दूसरा पॉइंट लेते हैं यहाँ से। दूसरा पॉइंट हमारा Requirement Specification. अब आप हेडिंग डालिए Requirement Specification, आपकी हेडिंग रहेगी Requirement Specification, Requirement Specification, ठीक है। Requirement Specification क्या होता है कि जो डेवलपर होता है, developer must specify its requirement. Requirement मतलब क्या होता है? आवश्यकताएं। Its requirement for, for what? For software development. ऐसे समझ लो इस चीज को, इस पॉइंट को, Requirement Specification को। मान लीजिए कि आपको खाना बनाना है, ठीक है, तो खाना बनाने के लिए क्या रिक्वायरमेंट होगी? मान लीजिए कि आपको खाना बनाना है, ठीक है, तो खाना बनाना है तो आप खाना बनाना थोड़ी शुरू कर देंगे, इसकी रिक्वायरमेंट होगी ना कि भाई कितने लोग मिलकर के खाएँगे खाना, कितने लोगों के लिए बनेगा, ठीक है, कैसा खाना पसंद करेंगे, स्पेशल टाइप का खाना बनाए या ऐसे ही मूंग की दाल बना करके सबके सामने रख दें पानी डाल करके, ठीक है, रोटी खाएँगे कि पराठा खाएँगे, रोटी खाएँगे या पराठा खाएँगे, सलाद खाएँगे साथ में कि नहीं खाएँगे, ठीक है, ये सारी चीजें। और रिक्वायरमेंट क्या है कि आपको, आप चूल्हे पे बनाएँगे कि गैस में बनाएँगे, पतीले में बनाएँगे, कुकर में बनाएँगे, ये सारी रिक्वायरमेंट ही तो है। ऑल इज रिक्वायरमेंट। जैसे आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो एग्जाम के लिए बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, वो रिक्वायरमेंट फुलफिल किए बगैर अगर आप एग्जामिनेशन में चले गए तो आप एग्जाम नहीं दे पाएँगे। अब आप पेन नहीं ले गए, पेंसिल नहीं ले गए, एडमिट कार्ड नहीं ले गए, अपनी आईडी कार्ड नहीं ले गए, अपना क्या कहते हैं आइडेंटिटी प्रूफ नहीं ले गए, तो you can not appear into the examination. तो इसी तरीके से किसी भी चीज की रिक्वायरमेंट होती है। तो रिक्वायर स्पेसिफिकेशन का मतलब क्या होता है? स्पेसिफिकेशन का मतलब होता है, यहाँ पर हम लिख लेते हैं स्पेसिफिकेशन। स्पेसिफिकेशन का मायने होता है क्लियरली मेंशन, क्लियरली मेंशन, कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, किसी भी चीज को क्लियरली मेंशन कर देना। जैसे आपसे मम्मी पूछें कि बेटा तुम खाना खाओगे, तो आप कहें हाँ, अ, नहीं मूड नहीं है, अच्छा खा लेंगे, तो मम्मी क्या कहेंगी, ठीक ठीक बोलो, बनाना बनाए, नहीं तो अगर नहीं बनाए तो फिर भूख लगेगी तो मिलेगा नहीं। तो वो बोलते ना क्लियरली बताओ, क्लियरली बताओ कि खाना है या नहीं, हाँ या ना। आप कहते हैं हाँ, तो फिर कहते हैं कितनी रोटी खाओगे, दो खाओगे, चार खाओगे, पाँच खाओगे, कितनी खाओगे, ठीक है। तो आप बताते हैं हम इतनी रोटी खाएँगे और हाँ खाना खाएँगे या हम खाना नहीं खाएँगे, तो उसको क्लियरली मेंशन बोलते हैं स्पेसिफिकेशन में। इसी तरीके से क्लाइंट ये बताएगा कि हमें सॉफ्टवेयर में ये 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 चीजें चाहिए, ठीक है। अब क्लाइंट, क्लाइंट के लिए क्या होगा, मान लीजिए ये क्लाइंट जो है वो है, मान लीजिए कि जो क्लाइंट है जो सॉफ्टवेयर बनवा रहा है, है वो यूनिवर्सिटी के लिए बनवा रहा है। अब क्लाइंट अपनी रिक्वायरमेंट बताएगा कि भाई ऐसा है कि हमारी जो रिक्वायरमेंट है, हम चाहते हैं कि हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो प्रिंट कर दे सभी स्टूडेंट की डिटेल, ठीक है। और हमारा सॉफ्टवेयर क्या करे, हमारा सॉफ्टवेयर करे, हम जो सॉफ्टवेयर बनवा रहे हैं वो इसलिए बनवा रहे हैं ताकि ये स्टोर करे फी डिटेल और ये स्टोर कर ले एग्जाम डिटेल। ये सब रिक्वायरमेंट हो गई, समझ में आ गई बात कि रिक्वायरमेंट किसे कहते हैं। अब जो डेवलपर टीम है, डेवलपर टीम कहेगी हमें इसके लिए दस कंप्यूटर चाहिए, बीस कंप्यूटर चाहिए, फलाना हार्डवेयर चाहिए, ये कीबोर्ड चाहिए, वो डेवलपर की रिक्वायरमेंट हो गई। आप खाना बनाने जा रहे हैं, आप कहेंगे हमें गैस का चूल्हा चाहिए, हमें माचिस चाहिए, हमें सिम, चम, हमें पतीला चाहिए, भगोना चाहिए, हमें चम्मच चाहिए, नमक चाहिए, मिर्चा चाहिए, सब्जी चाहिए, छुरी चाहिए काटने के लिए, तमाम चीजें चाहिए हमें, तो ये आपकी रिक्वायरमेंट हो जाएँगी। तो क्लियर है रिक्वायरमेंट? आप बताएँ, requirement is clear to all? हाँ, गैस चूल्हा रिक्वायरमेंट है Akshay Agrahari, good, requirement is clear. Next क्या है, फिर से इसको, इस स्क्रीन को देखते हैं, इसमें हमारा क्या क्या हो गया। इसमें हमने आपको प्रिलिमिनरी बता दिया और रिक्वायरमेंट स्पेसिफिक। अब आते हैं System Analysis पे, हेडिंग डालिए System Analysis. छोटा छोटा आप हर पॉइंट को हम इंट्रोडक्टरी लेवल पे बता रहे हैं, ठीक है। System Analysis देख लेते हैं क्या होता है।
System analysis. System analysis का मतलब होता है कि detail study of anything is known as, पहले तो समझो एनालिसिस किसे कहते हैं। हमने यहाँ पे लिखा कि detail study of anything, detail study, ये देखो, detail study of anything is known as analysis. Analysis, अच्छा पहली चीज तो ये है कि यहाँ पर डिटेल स्टडी ऑफ एनीथिंग मतलब होता क्या है कि आप अगर कोई भी काम करने जा रहे हैं तो जिस काम में कॉस्ट ज्यादा होती है उस काम को आप बहुत संभल के करते हैं। जैसे मान लीजिए सपोज आप एक पेंसिल लेने जा रहे हैं और पेंसिल की जो कीमत है वो है मान लीजिए दो रुपए की, ठीक। अब और आप एक चीज लेने जा रहे हैं, आप जा रहे हैं अपने लिए एक प्लॉट लेने जिसकी कीमत है फोर्टी लैक्स, ठीक। अब हमें ये बताइए आप डिटेल स्टडी किसमें करेंगे? आपका अपना, आप अपने अपने आंसर दीजिए। प्लॉट में, वेरी गुड। तो जाहिर सी बात है हम इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए करेंगे एनालिसिस, क्योंकि फोर्टी लैक्स का मामला है। अगर हम इसमें गलत पेंसिल भी ले आए तो दो ही रुपए नुकसान होगा। इसमें no need of analysis, no need of analysis. तो इसका मतलब ये हो गया, हम यहाँ पर एक पॉइंट और लिख दें, analysis can be done To reduce the risk. Risk को क्या करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए, मतलब जो भी रिस्क के चांसेस हैं उसको रिड्यूस करने के लिए हम एनालिसिस परफॉर्म कर सकते हैं। ये समझ में आ गया? ठीक है, हालांकि ये चीजें हम पहले बता चुके हैं, बट कुछ स्टूडेंट न्यू हैं इसलिए हम इसको पूरा और कुछ नई चीजें इसमें और हैं वो सब बताते चलते चले जाएंगे। System Analysis हो गया। अब नेक्स्ट System Design, हेडिंग डालिए, System Design डाल लीजिए heading, system design. System design, system design यहाँ पर ये किससे रिलेटेड है? It is related to design of new software, कि न्यू सॉफ्टवेयर का डिजाइन कैसा हो। जैसे जूम एक सॉफ्टवेयर है, तो जूम आप जो इंस्टॉल करते हैं तो वो भाई जूम में आप जब ओपन करते हैं तो उसमें new meeting, join meeting, launch a meeting, बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। तो वो उसका क्या है, वो उसका डिजाइन है। तो किसी भी सॉफ्टवेयर का एक डिजाइन होता है या किसी भी प्रोडक्ट का एक डिजाइन होता है। आप मार्केट में कोई भी प्रोडक्ट देखेंगे, चाहे आप पेन देखेंगे, चाहे आप साइकिल देखिए, ठीक है, मान लीजिए भाई आप चाहे साइकिल देख लीजिए, चाहे आप पेन देख लीजिए, एनी प्रोडक्ट, कोई भी product, whether it is cycle और इट इज मोबाइल और इट इज सॉफ्टवेयर और इट इज हाउस, ठीक है ना, हर चीज का क्या होगा, एक डिजाइन होगा। तो हम System Design में सॉफ्टवेयर का डिजाइन करते हैं कि सॉफ्टवेयर कैसा होगा, यानी कि लुक्स ऑफ सॉफ्टवेयर, या इसको एक चीज और कहते हैं लेआउट, लेआउट ऑफ सॉफ्टवेयर, कैसा दिखेगा सॉफ्टवेयर जब बन जाएगा। कोई नया सॉफ्टवेयर यूनिवर्सिटी के लिए आप सॉफ्टवेयर बना रहे हैं तो जब बन के तैयार हो जाएगा तो सॉफ्टवेयर कैसा लगेगा, ठीक है।
हम्म, ये क्लियर है। फिर आ जाते हैं हम System Coding पे। ये भाई System Coding क्या है ये समझ लेते हैं। हेडिंग डालिए System Coding. इस फेज में क्या होगा? इस फेज में होगा प्रोग्रामिंग होगी, प्रोग्रामिंग। और ये प्रोग्रामिंग कौन करेंगे? Programmer. Programmer do the programming. और जो प्रोग्रामर्स होंगे, ये जो प्रोग्राम्स बनाएँगे, ये सबसे पहले क्या बनाएँगे? लॉजिक बनाएँगे। लॉजिक डेवलप करेंगे। किसी भी प्रोग्राम को बनाने से पहले लॉजिक डेवलप होगी, लॉजिक डेवलप करेंगे, देन क्या बनाएँगे? देन प्रोग्राम बनाएँगे। उसी को हम यहाँ पर कहते हैं लॉजिक डेवलप करने के बाद क्या करेंगे? कोडिंग करेंगे। ठीक है, अब कोडिंग हमने कर ली, अब ये प्रोग्राम हमारा करेक्ट है या नॉट करेक्ट है, मतलब सही है या गलत है, राइट है या रॉन्ग है। ठीक है, इसके लिए अब ये फेज देखो, ये वाली, ये कोडिंग के बाद क्या लिखा हुआ है? System Testing. कोडिंग के बाद System Testing, तो यहीं पे हम हेडिंग डाल लेते हैं System Testing. System Testing में क्या होगा? System Testing में code test in this phase, इस फेज में क्या करा जाएगा? कोड को टेस्ट करा जाएगा। इफ एनी एरर फाउंड, अगर कोई एरर मिलता है तो उस एरर को क्या करा जाएगा? उस एरर को रिमूव कर दिया जाएगा। ठीक है, एरर को रिमूव कर दिया जाएगा। यानी कि हम यहाँ पर कह सकते हैं कि testing is used to use to make our software more perfect. Software को और परफेक्ट बनाने के लिए हम टेस्टिंग का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि टेस्टिंग में क्या चीज पता चल जाएगी कि हमारा प्रोग्राम राइट है या रॉन्ग है, नॉट करेक्ट। नॉट करेक्ट को ही हम कहते हैं कि हमारे प्रोग्राम में क्या है, एरर है। और अगर करेक्ट है तो हम अपने प्रोग्राम को क्या कहते हैं, अपने प्रोग्राम को कहते हैं, उसको कहते हैं हम एरर फ्री। क्या बोलते हैं, एरर फ्री, ठीक है। और अगर एरर है तो उसको क्या करा जाएगा, उसको रिमूव कर दिया जाएगा और सॉफ्टवेयर को परफेक्ट बना दिया जाएगा अगर हम टेस्टिंग परफॉर्म करते हैं तो। क्लियर है ये? फिर है इम्प्लीमेंटेशन, ये देख लेते हैं इम्प्लीमेंटेशन क्या है भाई, हेडिंग डाल लेते हैं इम्प्लीमेंटेशन। इम्प्लीमेंटेशन, देखो इम्प्लीमेंटेशन क्या है, यहां पर हम लिखेंगे इम्प्लीमेंटेशन, इम्प्लीमेंटेशन या हाँ, implementation is the phase of software installation, phase of software installation मतलब जब सॉफ्टवेयर बन गया है, यहां तक देखो, ये यहां तक, यहां तक क्या समझ में आया, ये हमने बताया ना सीक्वेंस से चलेगा, ये सब सीक्वेंस से चलेगा, ये पूरा सीक्वेंस से चलेगा। यहां तक आ गया, टेस्ट हो गया, इसका मतलब अब सॉफ्टवेयर हमारा क्या है, ओके है। तो जैसे ही सॉफ्टवेयर हमारा ओके हो गया तो अब हम क्या कर रहे हैं, इंस्टॉल कर रहे हैं सॉफ्टवेयर को। इम्प्लीमेंटेशन, इम्प्लीमेंटेशन, तो software implementation is the phase of software installation. ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन का फेज है। इसमें क्या करा जाएगा, new software installed at क्लाइंट साइड, मतलब क्लाइंट साइड को सॉफ्टवेयर दे दिया जाएगा, नया सॉफ्टवेयर है क्लाइंट साइड को दे दिया गया। अब क्या होगा, क्लाइंट जब इंस्टॉल कर दिया, यानी कि नया सिस्टम बना के क्लाइंट को दे दिया, यूनिवर्सिटी के लिए सॉफ्टवेयर बनाना था, यूनिवर्सिटी वालों को दे दिया। अब क्लाइंट क्या करेगा, क्लाइंट यूज सॉफ्टवेयर, नया सॉफ्टवेयर को क्लाइंट क्या करेगा, यूज करेगा। अब इसमें क्या है, हो सक क्या इसमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है, हो सकती है। If any problem occurred, if any problem occurred, अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है, अगर कोई भी प्रॉब्लम मिलती है। अब यहाँ पे नेक्स्ट फेज देखो, बस यहीं पे ये फेज खत्म हो जाता है इंप्लीमेंटेशन। नेक्स्ट फेज देखो, नेक्स्ट फेज क्या है, इवैल्यूएशन। इवैल्यूएशन माने होता है मूल्यांकन करना, इवैल्यूएशन मतलब मूल्यांकन। जैसे ही कोई प्रॉब्लम होगी तो इसमें दो ही चीज होंगी, सॉफ्टवेयर अगर यूज करा तो सॉफ्टवेयर या तो क्या होगा, प्रॉब्लम फ्री होगा। ऐसा होता नहीं है क्योंकि नया नया सॉफ्टवेयर जब भी बनता है और क्लाइंट को मिलता है तो कोई ना कोई उसमें प्रॉब्लम होती है। अगर प्रॉब्लम फ्री है तब तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर प्रॉब्लम है तब हमारी नेक्स्ट फेज होती है क्या, इवैल्यूएशन। तब सॉफ्टवेयर का मूल्यांकन होगा कि भाई कहाँ प्रॉब्लम है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इवैल्यूएशन करेंगे। तो नेक्स्ट हेडिंग हमारी क्या रहेगी, इवैल्यूएशन, System Evaluation, ठीक है। यहाँ पर ये चीज देखो, इवैल्यूएशन और मेंटेनेंस, ये दोनों ही फेज हैं, ये दोनों फेज हम एक साथ पढ़ाएंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, कि इवैल्यूएशन में क्या होगा और मेंटेनेंस में क्या होगा, सही है। यहां तक किसी को कोई कंफ्यूजन, कोई प्रॉब्लम तो बताओ। समझ में आ गया? यहां तक समझ में आ गया इंप्लीमेंटेशन तक? System Design का एक बार स्क्रीन दिखा दीजिए, System Design का आकांश, एक मिनट, System Design वाला कौन सा था, एनालिसिस के बाद डिजाइन, ये लो System Design. यहाँ पर आप ये भी लिख सकते हैं, input design, output design, input design, output design, process design,